हेलो फ्रेंड, स्वागत है आप लोगों का साइंस हाउस में। गाइस, अगर आप लोगों ने मेरा वीडियो सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दो। चलिए दोस्तों, हम लोग जानते हैं एक नए जानकारी के बारे में। गाइस, अगर सूर्य की रोशनी अगर हमारी पृथ्वी पर नहीं आएगी तो क्या हो जाएगा? तो दोस्तों, पहले जानते हैं सूर्य के बारे में। सूरज जो है पूरी दुनिया के लिए बहुत ज़रूरी है। सूर्य एक तारा है जो एक गोले की आग के समान है। सूरज हमारी पृथ्वी को चारों ओर से प्रकाशवान करता है और सूरज हमारे हमारी पृथ्वी पर प्रकाश डालकर और हमारी ज़िंदगी में प्रकाश लाता है। सूरज हमारी सौरमंडल का एक है। सूर्य की रोशनी लगभग अट्ठारह मिनट सत्रह सेकंड पर हमारी पृथ्वी पर आती है। जब प्रकाश की किरण हमारी पृथ्वी पर पड़ती है तो हमारी पृथ्वी लगती है चमकने। तो दोस्तों, अगर सूर्य नहीं होता तो हमारी पृथ्वी भी नहीं होती और ये दुनिया भी नहीं होती। सूरज के चारों ओर अन्य ग्रह चक्कर लगाते हैं, वह हम लोग देखते हैं तो बहुत छोटे दिखाई देते हैं, क्योंकि वह हमारी पृथ्वी से बहुत ज़्यादा दूर है। सूरज नहीं होता तो इस दुनिया में कुछ भी नहीं होता, क्योंकि सूरज से हम लोगों को विटामिन डी का प्राप्त होता है। हमारे शरीर में ऊर्जा का स्रोत होता है, जिससे हम लोग अपना जीवन जी सकते हैं। दोस्त, सूरज हम लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर सूरज नहीं होता तो हमारे भोजन के लिए कुछ भी उत्पन्न नहीं होता और हमारा जीवन हम लोग नहीं जी सकते। सूरज की रोशनी से हमारे आसपास बसे पेड़ पौधे अपना भोजन बनाते हैं। अगर सूर्य का प्रकाश नहीं होता तो पेड़ पौधे अपना भोजन नहीं बना पाते हैं और हम लोगों का सूर्य का प्रकाश भी नहीं मिल पाता और हम लोगों को भोजन भी नहीं मिल पाता। हम लोग पेड़ और पौधे पर निर्भर हैं। अगर पेड़ पौधे ना रहे तो हम लोग अपना भोजन नहीं बना पाए। सूरज नहीं होता तो इस दुनिया के अगल बगल अंधकार होता। अगर सूरज नहीं होता तो शाम, सुबह और दोपहर का इन तीनों का कोई मतलब नहीं होता। सूरज की रोशनी से हम लोगों को कोई बीमारी नहीं होती, अन्यथा हम लोग बीमारी से बच सकते हैं। तो गाइस, उम्मीद करता हूँ कि यह वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। तो कमेंट और शेयर करना ना भूलें और अपने दोस्तों को यह वीडियो दिखाएँ।